ओ भाई साहब, दोस्तों जैसा मैंने कहा था कि आप लोग ये देख लेना कि अगर इस वीकेंड इतनी सारी मूवी रिलीज हो रही है, मान के चलो कि हिंदी में दर्शकों को कोई मूवी पसंद नहीं आई, तो जवान फिर से अपने जो जो गाइज शोज जो उन्होंने खोए हैं वापस मिल जाएंगे। तो गाइज वैसा ही कुछ होता हुआ दिखाई दे रहा है एटलीस्ट आज के लिए। तो हेलो गाइज, कैसे हो आप लोग? स्वागत है आपका जवान के सेवन्थ सैटरडे। जी हाँ गाइस, ये इसका सातवां शनिवार है। इसके डे मेरे ख्याल से डे 45 होगा दोस्तों, 45वें दिन के फाइनल प्रिडिक्शन के एपिसोड में भाई साहब क्या आएंगे दोस्तों आज बॉक्स ऑफिस से नंबर, ऑक्यूपेंसी कैसी है ऑडियंस की वो भी देख लेंगे। बाकी कल का एस्टिमेट कैसा रहा है, क्योंकि दोस्तों कल ही कह सकते हैं कि इसके शोज बहुत ज़्यादा गिर गए थे, लगभग 90%। तो बात करेंगे, उससे पहले दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट कि आप हमें सपोर्ट करें भाई, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको ऐसे ही और वीडियो मिलते रहें। तो करते हैं अपने इस वीडियो को शुरू, let's start. दोस्तों यहाँ पे बात करें कि जवान दोस्तों अपने डे 45 आज के दिन कितना करेगी, उससे पहले दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ कि कल का क्या रहा। वैसे ऑफिशियल तो मेकर्स दोस्तों आपको पता ही है कि मंडे को देंगे, अभी देंगे भी या नहीं देखना काफ़ी दिलचस्प होगा। लेकिन देखो भाई, जब तक कलेक्शन होगा तब तक रिपोर्ट्स तो मिलते रहेंगे, क्योंकि अगर हम लोग पठान की बात करें तो गाइस 55-60 दिन तक के रिपोर्ट्स दिया गया था तरन आदर्श चीचा द्वारा, चचा ने दिया था हमें रिपोर्ट। तो गाइज पहले हम लोग देख लेते हैं कि ऑफिशियल हमारे पास कितना है। सात हफ्तों तक का, माफ़ करना छः हफ्तों तक का दोस्तों ऑफिशियल रिपोर्ट्स है मेरे पास, इवन एक दिन एक्स्ट्रा क्योंकि सेवन थर्सडे भी आ गया था उसमें। तो गाइज इसका डे 43 लगभग 40 लाख रुपए रहा था ऑफिशियल। इसने हिंदी से अप्रॉक्सीमेटली 580 करोड़ रुपए कमा लिए हैं, आप लोग ऐसा कह सकते हो। और वर्ल्ड वाइड की कमाई दोस्तों मेकर्स की तरफ से आप लोग कह सकते हो कि समथिंग 1143 करोड़ और 59 लाख रुपीस ऐसा ही कुछ आया था, जहां तक गाइज मैं सही हूँ। तो कह सकते हैं कि ये जो मूवी है ये गाइज लाइफ टाइम में 1150 करने की ओर है। अभी इसमें साथ दिया है अपने टाइगर बाबू ने, क्योंकि देखो भाई टाइगर के शोज़ बहुत, मतलब टाइगर ने शोज़ बहुत खाए थे, टाइगर की मूवी गणपत ने। लेकिन अभी हाल उसका ऐसा है कि कोई भी गाइस देखने जा नहीं रहा, जिसकी वजह से शोज़ यहाँ पे वापस दिए जा रहे हैं। अगर हम लोग यहाँ पे दोस्तों आपको बात करें कि कल का क्या एस्टिमेट आया, कल तो जितने शोज़ गिरे थे उतने ही के साथ रहे, लेकिन आज दोस्तों बढ़ गए। तो पहले मैं कल का एस्टिमेट आपको बताऊंगा। देखो भाई शोज़ 90% गिरा तो लोग सोच रहे थे कि 40 से कलेक्शन 19-20 लाख रुपए का आएगा, लेकिन मैंने आपको 30 लाख रुपए की बात कही थी। तो गाइज यहाँ पे 30 तो नहीं, लेकिन 28 लाख रुपए के रिपोर्ट्स आ रहे हैं। हालांकि ऑफिशियल जब मेकर्स देंगे तभी गाइज हम लोग कहेंगे। तो गाइज यहाँ पे अगर आप लोग 28 लाख रुपए मान लेते हो तो इसकी कमाई कहीं जाके दोस्तों समथिंग 580 करोड़ और लगभग 37 लाख रुपए कुछ हो जाएगा, ऐसा कह सकते हो। बाकी दोस्तों कल के जो ओवरसीज़ के रिपोर्ट्स हैं, फ्राइडे था तो गाइज देखो इंडिया से ज़्यादा बाहर विदेशों से आया, लगभग 35 लाख रुपए के रिपोर्ट्स बाहर विदेशों के आए हैं। आ, तो देखो लियो रिलीज़ हो चुकी है, काफ़ी शोज उसने खाए हैं। तो गाइस कह सकते हैं कि यहाँ पे अप्रॉक्सीमेटली 60-65 लाख रुपए तो वर्ल्ड वाइड हुआ ही है, यानी कि इस मूवी ने एक हज़ार एक सौ चौवालीस करोड़ कुछ लाख कर लिया है। हालांकि हम लोग मेकर्स के रिपोर्ट्स का इंतज़ार करेंगे दोस्तों मंडे को, परसों। बाकी बात करते हैं दोस्तों कल शोज़ कितने थे और आज शोज़ कितने हैं इसके पास। बेसिकली हम लोग बात करेंगे कि डे 43 जब दोस्तों रिलीज़ नहीं हुई थी गणपत, तब इसके पास कितने शोज़ थे। तो अगर मुंबई में दोस्तों अप्रॉक्सीमेटली 215 शोज़ थे, जो कि लियो के चोट के बाद था। गणपत जब नहीं आई थी, जब लियो आई थी सिर्फ, तो 215 शोज़ थे। गणपत आई तो गाइज मुंबई की बात कर रहा हूँ, जब गणपत आई तो मुंबई में सिर्फ 45 शोज़ बचे, लेकिन आज मुंबई में दोस्तों आप लोग कह सकते हो कि 60 से पैंसठ शोज़ हैं। अगर हम लोग दिल्ली एनसीआर की बात करें तो गाइज लियो रिलीज हुई थी तो 340 से 270 हुआ। जब गणपत रिलीज हुई तो भाई 270 से सिर्फ 60 रहे। और अभी दोस्तों मैं चेक कर रहा हूँ पिचासी शोज़ दिए गए हैं। जी गाइस, शनिवार के दिन पिचासी शोज़ दे दिए गए हैं। मुझे लगता है कि गाइस कल थोड़े और शोज़ इंक्रीज हो सकते हैं। ऑक्यूपेंसी भी ठीक ठाक है। मॉर्निंग में दोस्तों देखो शोज़ कम है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि कलेक्शन नम है। भाई साहब यहाँ पे ऑक्यूपेंसी काफ़ी अच्छी है। आप लोग कह सकते हो कि मॉर्निंग में ही 22% की ऑक्यूपेंसी दर्ज की गई, जो आफ्टरनून 32 हो जाता है, इवनिंग में 40 से ऊपर के नज़ारे दिखते हैं। हालांकि कल देखो इंडिया नहीं मतलब पाकिस्तान और किसी का मैच था, इंटरेस्टिंग मैच था, जिसके वजह से गाइस नॉर्मल हुआ कलेक्शन, नहीं तो दोस्तों 30 लाख से ऊपर तो होता ही होता। लेकिन गाइस अगर हम लोग देखें यहाँ पे कि पुणे में कितने शोज़ हैं, तो देखो भाई मे बी मेरे ख्याल से जब लियो रिलीज़ हुई थी तो 108 थे, और गाइस जब गणपत रिलीज़ हुई तो गाइस सिर्फ और सिर्फ 24 बच्चे, और अभी 35 हो गए हैं। अच्छे शोज़ है। तो मुद्दा यह है कि दोस्तों ये क्या कलेक्शन कर सकती है, एटलीस्ट क्या नंबर आता हुआ दिखाई दे सकता है। शनिवार भी है तो गाइज 100% जंप। जी हाँ गाइज, कल अगर 28 लाख तो आज मुझे लग रहा है कि 110% का जंप लगता हुआ दिखाई देगा, 60 लाख रुपए। भाई बहुत शोज़ हैं दोस्तों, ये कम नहीं है। अ, अगर हम लोग बात करें कि ये 60 लाख रुपए दोस्तों जो जो कमा रही है, ये कमा के कितना हो जाएगा अभी टोटल, तो गाइज पाँच सौ अप्रॉक्सीमेटली दोस्तों आप लोग मान सकते हो कि 581 करोड़ हो जाएगा, 581 करोड़ एज अ अर्ली। बाकी देखते हैं कि गाइज मेकर्स परसों क्या रिपोर्ट्स देते हैं। अभी अगर हम लोग दोस्तों यहाँ पे बात करें कि ओवरसीज से क्या आ सकता है, तो गाइज देखो आधा करोड़ तो दे रहा है दोस्तों यह शनिवार, मतलब 50 लाख रुपए, यानी कि कमाई करोड़ों में दोस्तों एक बार फिर से, जंगा इस करोड़ों में एक बार कमाई फिर से। बाकी मंडे को और शोज़ मिलने वाले हैं, लिख के ले लो किसी कोरे कागज में, क्योंकि लियो को भी, लियो चल तो रही है, हिंदी में उतना रिस्पॉन्स नहीं है, शोज़ ही नहीं है भाई, नेशनल चैनल खाली है, तो गणपत को भी नहीं मिला रिस्पॉन्स। तो मुझे लगता है कि दोस्तों मंडे को ये शोज़ दिल्ली मुंबई में दोनों 100 से ऊपर जाएंगे, क्योंकि ऑडियंस है जो इस ओर इशारा कर रहा है। तो ओवरसीज से 50 लाख रुपए, इंडिया से 60 लाख रुपए, 1 करोड़ 10 लाख रुपए, यानी कि गाइस 1145 करोड़ से ऊपर जा रहा है मामला। क्या कहना है बताओ, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए इतना ही।